हेलो एवरीवन, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो में एक्चुअली डिस्कस करने के लिए काफी सारी चीजें हैं, इसलिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। अब मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर हमको दो अपडेट्स के बारे में बात करनी है। बहुत दिनों से हमने Accenture के PADA और ऐसे ऐसे रोल के बारे में बात नहीं की है और उसमें हमें आज अपडेट्स देखने को मिले हैं। तो Accenture के बारे में हम बात करेंगे, प्रेसिडियो के बारे में हम बात करने वाले हैं। Then एक जो सबसे बड़ी हायरिंग अनाउंस हुई है आज, Rupeek ने एस डी वन पोजीशन के लिए यहाँ पर हायरिंग अनाउंस कर दी है, which will be a very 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 big hiring opportunity. So उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। बड़ी जो कंपनी है Accenture और प्रेसिडियो, जिसके बारे में हमें डिस्कस करना है, इसको हम डिस्कस करेंगे सबसे ज्यादा लास्ट में। पहले हम हायरिंग्स के बारे में डिस्कस करते हैं और जिनको इनके अपडेट्स के बारे में जानना है वीडियो के लास्ट में डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा इसके बारे में, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमें Accenture की तरफ से ये वाला मेल देखने को मिला है, वर्चुअल इंटरव्यू स्लॉट वाला। प्रेसिडियो की तरफ से भी यहाँ पर रिप्लाई आ चुके हैं for submitting the deployment link. Hiring से कंटिन्यू करते हैं, इन दोनों के बारे में लास्ट में डिस्कस करेंगे। So first one is a very big hiring opportunity from Rupeek. So Rupeek is hiring for software development engineer one job role. Software development engineer one, S D one job role है। कौन कौन Apply कर सकता है? B BTech graduate in background of C S E, I T, E C E, triple E and have strong oriented object oriented design skills in C, C plus plus और Java, preferably on Linux. And आपको इसमें Apply कर, कैसे करना है, यहाँ पर आपको एक लिंक दी है, इस वाले डॉक को आपको ओपन करना है। जब आप इस डॉक को ओपन करोगे, ईमेल नेम वगैरह डालना है, कॉन्टैक्ट नंबर, कॉलेज नंबर, अपनी डिग्री चूज करनी है। ईयर ऑफ ग्रेजुएशन में इसमें 23, 22 और 21 एलिजिबल हैं। This is for 2021, 2022, 2023। CGPA आपको अपने यहाँ पर डालने हैं। उसके बाद अगर आपको कोई इंटर्नशिप एक्सपीरियंस है वो सब आप यहाँ पर आ, आप इसमें फिल कर सकते हो। उसके बाद आपको ये सारे बेसिक डिटेल्स भरने हैं, आपका आपको Resume सबमिट करना है और अपलोड करना है। ये हायरिंग कल तक एक्सपायर हो जाएगी, पहले ही बताना चाहता हूं, कल तक इसकी एक्सपायरी हो जाएगी। तो अगर आपको Apply करना है, आपको Apply आज ही करना पड़ेगा, ठीक है।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के साथ एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपॉर्चुनिटी को शेयर करना चाहता हूं। तो अगर आप लोग प्रोग्रामिंग, कोडिंग या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट को बिल्कुल स्क्रैच से सीखना चाहते हो, साथ साथ में आप चाहते हो कि आप बिल्कुल जॉब रेडी हो जाओ, आप में वो सारी स्किल्स आ जाएं जो अभी करंट इंडस्ट्री में चल रही है, साथ ही साथ में आपको यहाँ पर प्लेसमेंट भी प्रोवाइड कराया जाए, तो आप यहाँ पर एनरोल कर सकते हो AccioJob के कोर्स में। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये एक पे आफ्टर प्लेसमेंट कोर्स होने वाला है। That means you will pay your fees after your placement. और यहाँ पर आपको इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स बिल्कुल स्क्रैच से प्रोग्रामिंग सिखाते हैं और ये वो खुद लोग होते हैं जो यहाँ के एजुकेटर्स हैं, ये वो लोग हैं जो खुद यहाँ पर काफी बड़ी बड़ी टेक जायंट्स में काम कर रहे हैं। और यहाँ पर बिल्कुल आपको स्क्रैच से लेके एक्सपर्ट लेवल तक ना ही केवल आपको कोडिंग साइड में सिखाया जाता है, बाकी साथ साथ में आपको soft skills, even portfolio building, LinkedIn आपको कैसे अपडेट रखना है, सभी चीजें आपको सिखाई जाती है। So let's talk about this course and इसमें एनरोल कैसे करना है उसके सारे डिटेल्स अभी हम देख लेते हैं।
सो ये AccioJob का पोर्टल है। यहाँ पर अभी तक टोटल 1500 प्लस स्टूडेंट्स प्लेस हो चुके हैं। 41 LPA तक की हाईएस्ट सैलरी गई है। 450 प्लस टोटल पार्टनर कंपनीज हैं और यहाँ पर एवरेज सैलरी 7.2 LPA तक की गई है।
और AccioJob में यहाँ पर आपको काफी सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड कराई जाती हैं। टॉकिंग अबाउट दिस, आप इनके पे आफ्टर प्लेसमेंट कोर्सेज में एनरोल कर सकते हो। साथ ही साथ में अगर हम AccioJob के बारे में बात करें, यहाँ पर आपको एनएसडीसी एग्रीगेट सर्टिफिकेशन दिया जाता है। इनके पोर्टल पर आपको यहाँ पर daily, daily life classes, doubt solving, practice interviews, placement portal और यहाँ पर वीकली कॉन्टेस्ट भी कंडक्ट कराए जाते हैं। यहाँ पर आपको एक सेपरेट प्लेसमेंट की टीम मिलती है, आप प्रैक्टिस इंटरव्यूज भी कर सकते हो और यहाँ पर आपको एक्सक्लूसिव एक्सेस दी जाएगी पार्टनर कंपनीज के लिए, one to one expert sessions कराए जाएंगे, soft skills, HR interview, aptitude training सभी कुछ आपको इस कोर्स में सिखाया जाएगा। साथ साथ में resume building, LinkedIn portfolio building सभी फीचर्स आपको कोर्स में प्रोवाइड कराए जाएंगे। कोर्स में रजिस्ट्रेशन करने के लिए you can apply now for free. यहाँ पर आपको बस नाम डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, नाम और मोबाइल नंबर डालकर आप स्टार्ट लर्निंग फॉर फ्री कर सकते हो। इसकी लिंक आपको मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, तो बिल्कुल भी भूलना मत, डिस्क्रिप्शन की लिंक को ओपन करो और आप इसमें एनरोल कर सकते हो।
then आगे हम चलते हैं, बात करते हैं एक बिल्कुल
लाइव हायरिंग के बारे में, ये लाइव टेस्ट है। आज मुझे पता पड़ा है कि इसके लिए यहाँ पर इंटरव्यूज रिसीव हुए हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। एसोसिएट वेब ऑपरेशंस की जॉब है, अभी लाइव है, इसमें अप्लाई कर सकते हो। इंटरव्यू राउंड्स अभी इसके लाइव चल रहे हैं। सॉल्यूशन आप सबमिट कर सकते हो, इसमें बिल्कुल लाइव हायरिंग है। जैसे ही सॉल्यूशन सबमिट करोगे, अगर आपके सॉल्यूशन को वेरीफाई किया गया, यहाँ पर आपका वीडियो इंटरव्यू और वीडियो इंटरव्यू, दो वीडियो इंटरव्यूज इसके लाइव चल रहे हैं, टेस्ट लाइव है, सबमिट कर सकते हो इसके लिए, ठीक है। तो इसमें भी आप लोग अप्लाई कर पाओगे। देन Wipro की तरफ से हमें एक मास हायरिंग देखने को मिल रही है। So Wipro mega walk in drive for freshers Gachibowli में रहेगी 28 एंड 29 मई के लिए। और यहाँ पर Wipro कैंपस का ये गेट वगैरह यहाँ पर सब कुछ मेंशन है, जॉब लोकेशन वगैरह हैदराबाद रहेगी। एंड सबसे बढ़िया बात इसमें क्या है मैं आपको बताता हूँ, डायरेक्ट वॉक इन ड्राइव है, कोई शॉर्ट लिस्टिंग नहीं है। और टॉकिंग अबाउट दिस, इसमें 2021, 2022, 2023, 2024 ये सभी बैचेस एलिजिबल हैं, सारे के सारे बैचेस एलिजिबल हैं। इंटरव्यू की लोकेशन दी हुई है, interested candidates can walk in directly to Wipro का office on 28 and 29 May. So direct opportunity हमें Wipro की तरफ से देखने को मिल रही है। So if you want to go for a non tech opportunity you can go for this, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, फ्रेशर्स के लिए। Then we have a hiring opportunity from Bizongo. So Bizongo is hiring for DevOps interns. So you can try to apply 0 to 1 years of experience की रिक्वायरमेंट मांगी है and must have DevOps scripting experience की रिक्वायरमेंट मांगी है। Experience with public, private cloud solutions and बाकी के रिक्वायरमेंट्स भी आप यहाँ पे सारी पढ़ सकते हो। देन हमें हायरिंग देखने को मिल रही है from Genpact. They are hiring for consultant Java developer and यहाँ पर इनकी रिक्वायरमेंट है B, BTech, MCA, MBA, excellent written verbal communication skills, good problem solving skills, ठीक है। और प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए जावा 8 प्रोग्रामिंग में। कंसल्टेंट जावा डेवलपर के लिए पोजीशन है, इसमें भी आप लोग अप्लाई कर पाओगे।
Then we have a hiring opportunity from S&P Global hiring for apprenticeship software engineer. You can try to apply. Basic requirements यहाँ पे सारी मेंशन है। Bachelor's degree in computer science, information system engineering is required and basic requirements भी आप यहाँ पे सारी की सारी पढ़ सकते हो। Then we have a hiring opportunity from Mindtickle hiring for design systems intern. You can try to apply in this as well. Then we have a hiring opportunity. This is a full stack internship position from Get Sino and they are hiring for 2025 graduates. ठीक है, अब यहाँ से हम बात करते हैं जो हम मेन मुद्दे पर आए थे उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। आ, उससे पहले एक हायरिंग और है हमारे पास, वो है क्विंसिस की। So Quinsis is hiring for software development intern, Karnataka Bangalore job location रहेगी और ये एक बड़ी हायरिंग अपॉर्चुनिटी है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप लोग इसमें जरूर अप्लाई करें। क्विंसिस कंपनी का नाम है, इससे रिवर्ट आने के भी चांसेस हैं, so do not miss to apply. ठीक है, अब बात करते हैं पहले Accenture की और फिर बात करेंगे हम यहाँ पर आपके इसकी प्रेसिडियो की। ठीक है, सो यूबीएस से स्टार्ट करेंगे, सॉरी Accenture से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो आज अगर आप देखोगे तो Accenture से हमें इंटरव्यू रिसीव हुए हैं। ठीक है, सबसे पहले अगर हम इस इंटरव्यू की बात करें, दो जॉब रोल हैं, पीएडीए और एसएसए। अब पीएडीए के अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी इंटरव्यूज पहले आ चुके थे। ठीक है, ऐसे ऐसे के लिए यहाँ पर कैंडिडेट्स वेट कर रहे थे इंटरव्यूज के लिए। ठीक है, now I just want to tell you one thing कि पीएडीए जॉब रोल के लिए जो इंटरव्यूज हैं यहाँ पर Accenture ने रिलीज किए हैं एंड ऐसे ऐसे जॉब रोल के लिए भी यहाँ पर इंटरव्यूज रिलीज करे हैं Accenture ने, जिसका एग्जाम हुआ था यहाँ पर आपका एटीन्थ को। ठीक है, not talking about this, ये जो आपके इंटरव्यूज हैं ये कब कब डेट के लिए आए हैं, तो देखो काफी सारे बच्चों का जो एप्टीट्यूड टेस्ट था Accenture का वो हुआ था twenty two, twenty, twenty two, twenty, twenty, twenty two और ट्वेंटी थ्री के लिए, पीएडीए जॉब रोल के लिए, और ऐसे ऐसे में हुआ था आपका सेवनटीन्थ एटीन्थ। दोनों ही लोगों के लिए यहाँ पर इंटरव्यूज रोल आउट हुए हैं, पीएडीए के लिए भी और ऐसे ऐसे के लिए भी। जिन लोगों ने सत्रह अठारह का एग्जाम दिया था उनको इंटरव्यू आ चुके हैं, जिनने बाईस तेईस को दिया था उनको भी इंटरव्यू आ चुके हैं। दूसरी बात, अभी जिन लोगों ने मई के स्टार्टिंग जो फर्स्ट वीक ऑफ मई था, so the first week of May में जिन लोगों का यहाँ पर आप ये मान के चलो कि जिन लोगों का यहाँ पर इंटरव्यू वो सॉरी एग्जाम हुआ था, मैक्सिमम उन लोगों को यहाँ पर इंटरव्यू अब आ चुके हैं। जिन लोगों को अभी तक इंटरव्यू रिसीव नहीं हुआ है और जिन लोगों ने फर्स्ट वीक ऑफ मे में यहाँ पर एग्जाम दिया था, अब यहाँ पर चांसेस काफी ज्यादा कम हो गए हैं। चांसेस are very less कि अब यहाँ पर रिसीव होंगे। फॉर ऐसे ऐसे जैसे कि Accenture में हमने देखा यहाँ पर दो शिफ्ट में इंटरव्यू हमें देखने को मिले हैं majorly. Same goes with ऐसे ऐसे, यहाँ पर अभी ये एक शिफ्ट के इंटरव्यू है। अगर सपोज आपने एग्जाम दिया था ऐसे ऐसे में और अगर आपको इंटरव्यू नहीं रिसीव हुआ है, सो I would suggest कि अभी आप थोड़ा वेट इसके लिए और कर सकते हैं। Not talking about the next phase, जैसा कि हम बात करते हुए आए हैं, नेक्स्ट फेज को लेकर क्या है, देखो अभी यहाँ पर आप ये मान के चलो फाइनल इंटरव्यूज वगैरह चल रहे हैं। नेक्स्ट फेज जैसे मैं पहले भी बता चुका हूं, यहाँ पर एक्सपेक्टेड है जो मई फर्स्ट वीक था, मई फर्स्ट वीक में आपका एक फेज हुआ था, एक बड़ा फेज। उसके बाद कुछ बच्चों को जो रिसीव हुए थे 22, 23 मार्च, ये सॉरी मई के आसपास रिसीव हुए थे फॉर पीएडीए, एंड सेवनटीन्थ एटीन्थ को यहाँ पर रिसीव हुए थे ऐसे ऐसे के लिए, ठीक है। नाउ टॉकिंग अबाउट दिस, आपको ये बोलना चाहता हूँ, जो लोग अब वेट कर रहे हैं फॉर द नेक्स्ट फेज, जिनको अभी तक नहीं आया है, जैसा मैंने पहले भी बताया था कि यहाँ पर जून स्टार्टिंग से लेके और जून आपकी 15 तक यहाँ पर स्ट्रॉन्ग चांस है कि आपका जो नेक्स्ट फेज है वो स्टार्ट हो सकता है। So you guys can try to be ready with that. And talking about Presidio, Presidio का जिन लोगों ने हायरिंग यहाँ पर सबमिट करा था अपना प्रोजेक्ट, वहां पर उन्हें एक अपडेट आया है to update the deployment link. अब ये क्यों आया है? देखो, जब डिप्लॉयमेंट लिंक आपके प्रोजेक्ट की जाएगी, then the jury will be evaluating that and based on that आपको कॉल आएगा जूरी और पैनल से, ओके। आपके डिप्लॉयड प्रोजेक्ट के ऊपर यहाँ पर क्वेश्चंस बनाए जाएंगे और वो क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। सो, इसलिए आपसे डिप्लॉयमेंट की वो मांगी जा रही है लिंक, ठीक है। सो आई होप ये अपडेट आपको समझ में आई हो, हायरिंग्स आपको पसंद आई होंगी। Thank you so much for watching this video.